अस्सलाम वालेकुम my dear student. हम चैप्टर प्राइड ऑफ Pakistan कर रहे हैं और उसमें हम कॉम्प्रीहेंशन कर रहे हैं। आज का हमारा क्वेश्चन है what are diphthongs. Diphthongs contain two vowels that form one new sounds when combined together. Diphthongs grammar में उन अल्फाज को कहते हैं जिनमें दो वावल्स होते हैं और वो दोनों मिलके एक नई साउंड बनाते हैं। What is a syllable? आप हम पहले सिलेबल समझ लेते हैं। A single letter, a group of letters that include a distinctive vowel sound. Syllables हम वर्ड के उन पार्ट्स को कहते हैं जो कि एक बिल्कुल अलहदा वावल साउंड बनाते हैं। जैसे यह है वाटर, तो आप देखें कि इसमें टू सिलेबल्स हैं, वा एंड टर, ठीक है, वा अ एंड वाटर मिलके बनाते हैं, टू सिलेबल्स हैं। इसी तरह यह है ब्लैकबेरी, तो आप इसके देखें ब्लैकबेरी, ब्लैकबेरी, इसके थ्री सिलेबल्स हैं, ठीक है, ये तीन वावल साउंड्स हैं, अ ए ई, ब्लैकबेरी। इसी तरह काउच, काउच में ओ और यू दो वावल्स हैं, ये मिलके एक इकट्ठी साउंड बनाते हैं, तो ये डिफ्थोंग है। A syllable containing two vowels in which a new vowel sound is formed by the combination of both vowel sounds. जैसे डाई का मानी होता है two thongs sound, diphthongs, a word with the two vowel sound. A diphthong begins as one vowel sound and moves towards another. जैसे कॉइल, आप देखें ओ एंड आई मिलके एक नई साउंड बनाते हैं, coil, oil, pain and now. उम्मीद है आपको डिफ्थोंग की समझ आ गई होगी। अब read the given text and notice the use of diphthongs in them. ये आपकी बुक में एक पैराग्राफ दिया हुआ है, इसको पढ़ें और इसमें नोटिस करें Diphthongs कौन से हैं। It was a Sunday morning. अब देखें इसमें संडे के एंड में डिफ्थोंग है, A Y. Tashif reached the sport ground early in the morning. इस सेंटेंस में ये एक डिफ्थोंग है और ये दोनों ई ए Diphthongs हैं और एक थर्ड वन है, ठीक है। आप देखें कि दोनों वॉवल्स मिलके एक नई साउंड बनाते हैं।
All his school friends were there to support him. इसमें कोई Diphthong नहीं है इस sentence. He was a bit nervous. Somehow he pulled his energy together. आपको पता है कि जब लोग दूसरों के सामने परफॉर्म करते हैं तो वो नर्वस हो जाते हैं। जब वो नर्वस होते हैं तो शिवरिंग, कांपना शुरू हो जाते हैं, उन्हें स्वेटिंग, बहुत ज़्यादा पसीना आता है और कई दफ़ा दांत भी बजने लगते हैं। तो he was a bit nervous, वो परेशान हो गया, कंफ्यूज हो गया, लेकिन उसने बिलाखिर अपनी एनर्जी को इकट्ठा किया। इसमें नर्वस वर्ड में जो है वो Diphthong है। Make more words with the given diphthongs. अब ये Diphthongs दिए हुए हैं ए वाई ओ यू ई ए और ओ डब्ल्यू। आपने इनके अपने पास से वर्ड्स बनाने हैं। आप खुद भी सोचें, कुछ वर्ड्स मैं आपके साथ मिलकर बनाती हूँ। ये क्या है? ये हम घर में इस्तेमाल करते हैं वाटर स्प्रे। तो ये स्प्रे, आप देखें इसमें ए वाई यूज हुआ है, स्प्रे। ये क्या है? ये बच्चा प्ले कर रहा है, तो ये है प्ले। फिर ये क्या है? अपना माउथ खोल रहा है, मुंह को माउथ कहते हैं, तो इसमें ओ यू Diphthong यूज हुआ है। ये क्या है? बहुत आवाज़ को, ऊंची आवाज़ को बोल रहा है, इसने स्पीकर लगाया हुआ है, तो इसको कहते हैं लाउड साउंड, लाउड। ये क्या है? अपना सर को घुमा रही है, तो सर को कहते हैं हेड, तो इसमें ई ए Diphthong यूज हुआ। और ये क्या है? ब्रेड, तो इसमें भी ई ए यूज हुआ है। फिर ये क्या है? क्राउन। क्राउन के स्पेलिंग है C R O W N, crown. तो आप देखें कि इसमें ओ डब्ल्यू यूज हुआ। ये क्या है? टाउन। टाउन कस्बे को कहते हैं जिसमें लोग मिलकर रहते हैं, तो इसमें भी ओ डब्ल्यू इस्तेमाल हुआ। तो हमें चाहिए कि हम अल्लाह पे ईमान लेके आते हैं तो हम हमेशा सच बोलें, और सच के रास्ते पे कायम के रहने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हम कुरान मजीद को तर्जुमे के साथ पढ़ें ताकि हमें पता चले हमारा अल्लाह हमारा हम हमारे से क्या चाहता है। तो आज से अपने ऊपर लाजिम कर लें कि आपने रोज़ाना तर्जुमे के साथ कुरान मजीद पढ़ना है। उम्मीद है आपको सबक पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।